अगर आप मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल को knowledge 4 indian. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Doxomax XP Tablet के बारे में। इस टैबलेट के या फिर इस मेडिसिन के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कैसे लेना है, क्या प्राइस है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज के इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो सबसे पहले जो है हम प्राइस से शुरुआत करते हैं। तो देखिए सिक्सटी वन रुपीज़ थर्टी पैसे में एक स्ट्रिप आती है जिसके अंदर आपको दस टैबलेट मिलती हैं। तो देखिए प्राइस समय के अनुसार बढ़ता रहता है, तो जो आज का प्राइस है वो इधर मैंने आपको बता दिया है। और ये जो है aristo pharma वालों की है, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी है। अब इसको खरीदना कहाँ से है, तो देखिए जो भी लोकल एलोपैथी मेडिकल स्टोर होते हैं वहाँ से आप इस Doxomax XP Tablet को खरीद सकते हो। अब हम बात करते हैं कंपोजिशन के बारे में, इसमें क्या-क्या है। तो देखिए इसमें है Doxofylline जो कि 400 हंड्रेड एम जी में रहेगा और इसमें है Ambroxol जो कि 30 एम जी में रहेगा। तो इन दोनों के कॉम्बिनेशन से जो है ये Doxomax XP Tablet बनाई गई है। अब हम बात करते हैं फ़ायदे के बारे में, इसके फ़ायदे क्या हैं और इसका काम क्या है। तो देखिए सांस लेने में अगर आपको तकलीफ होती है तो उस कंडीशन में Doxomax XP Tablet ली जाती है, या फिर हम बोलते हैं कि सीओपीडी, एक सीओपीडी बीमारी होती है जिसको बोलते हैं chronic obstructive pulmonary disease. अब देखिए ये जो मेडिसिन है ब्रोंकोडायलेटर है। अब अगर आपको asthma है तो asthma में भी ये मेडिसिन दी जाती है। अब जैसे कि आपको खांसी चल रही है या फिर बोलें तो कफ वाली खांसी चल रही है, अंदर म्यूकस जो है हो गया है। अभी करते क्या है कि जो खांसी चलती है तो जो फेफड़ों में जो सांस की नली होती है उसको खोलती है। अब इसके अलावा जैसे कि आपको म्यूकस, अ, जैसे कि हो जाता है, बलगम हो जाता है। अब जैसे कि नाक, श्वास की नली और फेफड़ों में जैसे बलगम हो जाता है तो उसको ही पतला करके निकालती है। तो इस प्रकार से अगर आपको बलगम वाली खांसी आती है तो उसमें काफ़ी आराम मिलता है और कई बार काफ़ी तकलीफ़ होती है खांसी में, तो वो खांसी भी जो है आपकी ठीक होगी या थोड़ा आसानी से आप खांस सकोगे। कई बार खांसी आने में हमको सांस लेने में तकलीफ़ होने लगती है, ऐसा होता है। तो मेनली ये जो है लंग्स के लिए बनाई गई है। लंग्स में अगर आपको प्रॉब्लम है जैसे कि कफ वाली खांसी या सांस लेने में तकलीफ या asthma, तो उसमें ये दी जाती है। या फिर कई बार tb हो जाती है तो tb, अ, होने के बाद भी आपने देखा होगा ये tb ठीक हो जाए तो उसके बाद भी खांसी चलती रहती है tb पेशेंट को, जिसको लंग्स की tb हो जाती है। तो आपने देखा होगा ख़ास तौर से जैसे ठंड आती है, मौसम चेंज होता है तो उसमें काफ़ी दिक्कत होती है, कफ वाली टाइप की खांसी होने लगती है, तो उस कंडीशन में भी इसको ले सकते हैं। तो इधर अब हम बात करते हैं इसके डोज के बारे में। तो एक टैबलेट आपको एक दिन में एक बार लेना होता है, लेकिन अगर प्रॉब्लम ज़्यादा है तो इसको एक दिन में दो बार तक लिया जा सकता है।
और इसको कुछ भी खाने के बाद लें तो बेहतर रहेगा, चाहे नाश्ता करो या खाना खाओ उसके बाद लें, और सिंपल इसको पानी के साथ लेना होता है। अब मेल फीमेल जो है इसको कोई भी ले सकते हैं। और बच्चों के बारे में बात करूं तो जो बड़े बच्चे हैं वो ले सकते हैं, लेकिन डॉक्टर की सलाह से, ये छोटे बच्चों के लिए नहीं है। और जो प्रेग्नेंट लेडी है तो प्रेग्नेंट लेडी को भी नहीं लेना है, और लेना है तो डॉक्टर की सलाह से। अब हम बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। तो साइड इफेक्ट में जैसे कि आपको नोजिया जैसा हो सकता है, या फिर आपके पेट में गड़बड़ हो सकती है, या फिर हेडेक हो सकता है, इस प्रकार से इसके साइड इफेक्ट हैं जो कि काफ़ी कम लोगों को होते हैं। तो ऐसा होता है तो इसको लेना बंद कर दें या फिर डॉक्टर से भी आप कंसल्ट कर सकते हैं। अब कोई दूसरी मेडिसिन आप पहले से ले रहे हैं, कोई चेस्ट की मेडिसिन या सांस लेने में जो तकलीफ होती है वो वाली मेडिसिन ले रहे हैं, तो देखिए ले सकते हैं, लेकिन डॉक्टर से सलाह कर लें तो बेहतर रहेगा। अब इसको कब तक लेना है तो डिपेंड करता है आपकी बीमारी पर। अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है तो इसको लंबे समय तक भी लिया जा सकता है। जैसे कि asthma है किसी को, इस टाइप की कोई बीमारी है तो लंबे समय तक लिया जा सकता है और डॉक्टर की सलाह से। अब रिजल्ट कब तक मिलेगा तो देखिए कुछ दिन आप इसको लेके देखिए, कम से कम सात दिन आप लोगे ना तो आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा या कुछ ना कुछ रिजल्ट ज़रूर मिलेगा। जैसे कि कफ वाली खांसी होती है तो काफ़ी दिक्कत होती है सांस लेने में, तो उस कंडीशन में आप सात दिन, पाँच से सात दिन लोगे तो आपको ज़रूर आराम मिलेगा। अब इधर मैं कुछ एडवाइस देना चाहूँगा, अगर आप ये Doxomax XP Tablet लेते हो तो आपको अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करना है, और जो भी आप पान मसाला गुटखा खाते हैं ये सब नहीं खाना है। ये सब आपके हेल्थ और लंग्स के लिए, फेफड़ों के लिए बेकार होता है। आप हेल्दी डाइट लीजिए और एक हेल्दी लाइफस्टाइल रखिए। इसके अलावा थोड़ा सा पानी ज़्यादा पीजिए और एक्सरसाइज कर सकते हैं तो काफ़ी अच्छी बात है, और नहीं तो आप एटलीस्ट वॉकिंग करें, थोड़ा पैदल चलें या फिर आप योगा वगैरह भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार से अगर आप ही मेरी एडवाइस फॉलो करोगे तो आपको अच्छा खासा रिजल्ट मिलेगा इस Doxomax XP Tablet का। तो मेरा वीडियो इधर ही खत्म होता है, और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 indian.